Subscribe कीजिए हमारे इस चैनल को पुराने कॉइन और नोटों के बारे में डिटेल्स और उसकी वैल्यू के बारे में सच्ची जानकारी सबसे पहले पाने के लिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ दस रुपये के ऐसे मोड़ वाले नोटों के बारे में। ऐसा नोट तो आपने देखा ही होगा या तो आपके पास भी है, पर क्या दोस्तों आपको पता है इन नोटों का कीमत अभी के समय में लाखों में है और अगर ऐसा एक नोट आपके पास भी हुआ तो आप भी लखपति बन सकते हो। क्या है इसकी पूरी जानकारी वो इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। वीडियो छोटी होने वाली है तो इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों दस रुपये के ऐसे मोड़ वाले नोटों की कीमत के बारे में जानने से पहले हमें इसके डिटेल्स के बारे में जानना भी बहुत ज़रूरी है। तो यही है दस रुपये का मोड़ वाला नोट जो भारत में जारी हुआ था सत्तर के दशक में। उस समय के गवर्नर थे एस जगन्नाथन जी और उसके बाद K R Puri, I G Patel, doctor Manmohan Singh, ऐसे ही नब्बे के दशक में भारत में ये नोट बंद हो गया। इस नोट को आप देख सकते हैं दोस्तों, इस नोट के बीच में दस लिखा हुआ है और इसके साइड में देख सकते हो दोस्तों कि तेरह भाषाओं में यहाँ पे दस रुपये लिखा हुआ है। और अगर आप ऊपर देखें तो यहाँ पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भी लिखा हुआ है। उस समय के जो गवर्नर थे वो थे के आर पुरी। तो के आर पुरी जी के सिग्नेचर भी आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों। यहाँ पे आप अशोक स्तंभ भी देख सकते हो, पर अगर आप नोटिस करो तो देख सकते हो कि अशोक स्तंभ के नीचे सत्यमेव विजयते नहीं लिखा हुआ है, जबकि अभी के समय में जो नोट या फिर कॉइन होते हैं वहाँ पे अशोक स्तंभ के नीचे सत्यमेव विजयते ज़रूर लिखा हुआ होता है, जो कि इन नोटों में नहीं है। उसके ऊपर आप इस नोट का सीरियल नंबर भी देख सकते हो और यहाँ पे आप इसका वाटर मार्क भी देख सकते हो। बात करें इस नोट के पीछे तो इस नोट के पीछे बीच में आप दो मोर देख सकते हो और उसके आसपास बहुत सारे एनिमल्स को भी आप देख सकते हो। अब बात करते हैं कुछ दस रुपए के ऐसे नोट भी है जिन नोटों में दो मोर के जगह तीन मोर या फिर एक मोर है। तो आज इस वीडियो में मैं सिर्फ और सिर्फ दो मोड़ वाले नोटों के बारे में बात करने वाला हूँ। उन नोटों के बारे में भी आगे जाके वीडियो आपको इस चैनल में मिल जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों इस नोट की कीमत के बारे में। हालांकि सभी दस रुपये के नोट कीमती नहीं होते हैं, पर आपको कुछ यूट्यूब चैनल में ये बताया जाता है कि ऐसे ही दस रुपये का एक नोट का कीमत दस लाख या फिर पंद्रह लाख या फिर उससे भी ज़्यादा है, जो कि हकीकत में नहीं है दोस्तों। अगर ये नोट इतने ही वैल्यूएबल होते तो मेरे पास इतने सारे नोट नहीं पड़े होते। सच्ची जानकारी तो यही है कि इनमें से कुछ गवर्नर सिग्नेचर किए हुए नोटों का कीमत थोड़ा ज़्यादा है, जिनमें से एम नरसिंहम जी के सिग्नेचर किया हुआ दस रुपये का ऐसा नोट अगर आपके पास हुआ तो उसकी कीमत अभी के समय में यूएनसी में तीन सौ रुपये से लेके पाँच सौ रुपये तक जा सकता है। सेकेंड नोट है दोस्तों के आर पुरी जी के। अगर के आर पुरी जी के सिग्नेचर किया हुआ दस रुपये का मोड़ वाला ऐसा नोट अगर आपके पास हुआ तो उसका कीमत आपको अभी के समय में यूएनसी में डेढ़ सौ रुपये से लेके दो सौ रुपये तक मिल जाएगा। तीसरा नोट है दोस्तों एस जगन्नाथ जी के। एस जगन्नाथ जी के सिग्नेचर किया हुआ दस रुपये का ऐसे मोड़ वाला नोट अगर आपके पास हुआ तो उसका कीमत आपको यूएनसी में सौ रुपये से लेके डेढ़ सौ रुपये तक मिल जाएगा। और बाकी के जितने भी गवर्नर है उनके सिग्नेचर किया हुआ नोटों का कीमत इतना ज़्यादा नहीं है, फिर भी अभी के समय में उन नोटों का कीमत यूएनसी में पचास रुपये से लेके सौ रुपये तक जाता है। तो दोस्तों ये तो हो गई दस रुपये के ऐसे मोड़ वाले नोटों के कीमत के बारे में एक सच्ची जानकारी। पर दस रुपये का एक ऐसा भी नोट है जिसका कीमत सच्ची में अभी के समय में लाखों में है। कौन सा है वो नोट, वो मैं आने वाले वीडियोस में अपने चैनल में ज़रूर बताऊंगा। उसके लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। अगर आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया तो नीचे जो लाल कलर का Subscribe बटन दिख रहा है दोस्तों, उसे दबा दीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल में सेट कर दीजिए, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो वो वीडियो आपको मिले सबसे पहले। और दोस्तों आप भी कमेंट में जाके ज़रूर बताइए कि आपके पास दस रुपये का कौन सा गवर्नर का सिग्नेचर किया हुआ नोट है। और साथ ही साथ आप हमारे इस चैनल में जाके और भी वीडियोस को देख सकते हो, जिसमें से शायद आपका भी काम का कोई वीडियो आपको मिल जाए। और दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और अपने दोस्त और अपने फैमिली मेम्बर के साथ भी ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, ताकि उनको भी ऐसे नोटों के बारे में डिटेल और इसके रियल वैल्यू के बारे में पता चले। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।